This is Innovledia.
Hello and welcome. इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप Microsoft Visual Studio Code को download करके अपना कंप्यूटर में Install कर सकते हैं। ऑलराइट, सबसे पहले आपको कोई भी एक वेब ब्राउज़र ओपन करना होगा, जैसे कि गूगल क्रोम। ओपन करने के बाद उसका सर्च बार में आपको टाइप करना है Visual Studio Code. यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। सर्च रिजल्ट में जो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे आया है उस पर राइट क्लिक करके open link in new tab पे क्लिक करना है। इससे वो नया टैब में खुल जाएगा। ऑलराइट, उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं download फॉर विंडोज़ का ऑप्शन दिया हुआ है डायरेक्टली। इस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली विंडोज़ के लिए download होगा, बट अगर आपको किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए download करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे एरो बटन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको मिलेगा मैसिंटोश, विंडोज़ एंड लिनक्स। तो जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है उस हिसाब से आप download कर सकते हैं। ऑलराइट, क्योंकि मेरा विंडोज़ है इसलिए मैं विंडोज़ वाला ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। स्टेबल, स्टेबल वाला ही आपको download करना है, ठीक है। यहाँ पे करना होगा क्लिक। क्लिक करने से क्या होगा, थोड़ा ही देर में आपका डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। देखिए शुरू हो गया है। मैं करता हूँ इसको कैंसिल क्योंकि मेरा ऑलरेडी download हो चुका है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोडेड है Downloads फोल्डर में। इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने से ओपन होगा। फिर यहाँ पे I accept the agreement पे क्लिक करना है एंड then next. फिर यहाँ पे अगर आप चाहे तो अपना इंस्टॉलेशन डायरेक्टरी चेंज कर सकते हैं। मैं करना चाहूँगा तो मैं करके दिखाता हूँ। ब्राउज, ऊपर जाना है, सी ड्राइव एंड ओके। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टली सी ड्राइव में Install कर रहा हूँ, ठीक है। देन उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, अगेन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर आपको डेस्कटॉप आइकन चाहिए तो आप इसको चेक कर सकते हैं। अगर आपको अपना राइट क्लिक में भी Visual Studio Code का ऑप्शन चाहिए तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर में भी इसका ऑप्शन चाहिए तो आप इसको भी चेक कर सकते हैं, बट मुझे नहीं चाहिए इसलिए मैं इसको अनचेक्ड रखूँगा। Register code as an editor for supported file types, अगर आप इसको चेक करेंगे तो इससे होगा ये कि Visual Studio Code जितना भी फाइल टाइप्स को सपोर्ट करता है उसको आप जैसे ही ओपन करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट इसी एडिटर में ही ओपन होगा, यानी कि Visual Studio Code से ही वो फाइल ओपन होगा। अगर आप ऐसा नहीं चाहते कि हो तो इसको अनचेक्ड रखें। ऐड टू पाथ मतलब ये सारा आपका कमांड लाइन में ऐड हो जाएगा, ठीक है। इसका ऑप्शन कमांड लाइन में भी रहेगा। एक बार यहाँ पे सिलेक्शन करना हो गया, उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं, फिर Install.
देखिए इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, लॉन्च Visual Studio Code, वो बॉक्स चेक्ड है। इसका मतलब ये है कि जैसे ही मैं फिनिश पे क्लिक करूँगा तो ये सेटअप जो है automatic Microsoft Visual Studio Code open हो जाएगा। तो ठीक है, मैं फिनिश पे क्लिक करता हूँ। देखिए Visual Studio Code ओपन हो गया है। यह है उसका वेलकम स्क्रीन और यह है नया डॉक्यूमेंट, यह है उसका पूरा इंटरफेस। ऑलराइट, तो इस तरह से हम लोग Microsoft Visual Studio Code को download करके अपना कंप्यूटर में Install कर सकते हैं। अब इसका इस्तेमाल कोडिंग में कैसे करना है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। Until then, thank you.